हेलो गाइस, आप सभी को मेरे YouTube channel GS classes by Sanju sir में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 67th bpsc mains exam के पॉइंट ऑफ व्यू से करेंट अफेयर्स का एक टॉपिक पर चर्चा करेंगे, डिस्कशन करेंगे, जिसका नाम है मॉब लिंचिंग। दोस्तों, मॉब लिंचिंग विगत कई महीनों से, वर्षों से काफ़ी चर्चित टॉपिक रहा है। सोशल मीडिया के वजह से जो है मॉब लिंचिंग की घटनाएँ कई बार हुई है। कई बार जो है सोशल मीडिया इसलिए हम लोग चर्चा कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि खबर का जो है अभी सब सबसे तेज गति से मतलब सूचना का आदान प्रदान इसी के माध्यम से होता है। चलिए दोस्तों, हम लोग इसी के संदर्भ में आज एक प्रश्न का हम लोग पूरी चर्चा करेंगे इस प्रश्न पे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं मॉब लिंचिंग। ये प्रश्न है, सोशल मीडिया की वजह से होने वाले मॉब लिंचिंग की घटनाएँ किस प्रकार सामाजिक सौहार्द के लिए एक बड़ी चुनौती बनकर उभरी है? क्या इन हालातों को सामाजिक, राजनीति और प्रशासनिक व्यवस्था के चर, चरमरा जाने का संकेत माना जा सकता है? टिप्पणी कीजिए। दोस्तों, आप लोग बहुत ही सबसे ताज़ा घटना अभी जो है, जब सरकार के द्वारा अग्निवीर योजना लाई गई थी तो आप लोग ज़रूर देखे होंगे, कई जगह हिंसक घटनाएँ हुई थी। इतनी घटनाएँ बढ़ गई थी कि सरकार को इंटरनेट पे बैन करना पड़ा था। उसका मुख्य वजह सोशल मीडिया ही, चूँकि सूचना का आदान प्रदान उसी के माध्यम से हो रहा है अभी सबसे ज़्यादा, इसीलिए इंटरनेट तक बंद करना पड़ गया था। ये एक छोटा सा उदाहरण के रूप में मैं बता रहा हूँ। तो इस पर हम लोग सारी जितने भी पहलू हैं उस पर चर्चा करेंगे, क्या इसका कारण है, इसका, इसको रोकने के लिए क्या-क्या उपाय किया जा सकता है, सरकार की भूमिका क्या है, और बिहार के संदर्भ में चूँकि बीपीएससी 67 के पॉइंट ऑफ व्यू से बना रहे हैं तो बिहार के संदर्भ में भी अलग से इसमें जिक्र किया गया है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जानते हैं मॉब लिंचिंग। ये हमारा करंट अफेयर्स का टॉपिक है। देखिए दोस्तों, भीड़ द्वारा पीट पीट कर लोगों की हत्या कर देना मॉब लिंचिंग कहलाता है। ये इसलिए चर्चा में आया कि सामाजिक कार्यकर्ता, ये पहले की घटना है दोस्तों, तुषार गांधी और तहसीन पूनावाला की याचिका पर सर्वोच्च न्यायालय ने तल्ख टिप्पणी करते हुए राज्य और केंद्र सरकार को कई अहम दिशा निर्देश दिए, जिसमें है राजस्थान, ये जो घटना का जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा संज्ञान में लिया गया, याचिका दायर किया गया, इसमें राजस्थान में अलवर जिला में भीड़ द्वारा पीट पीट कर दो लोगों की हत्या कर दी गई थी। और ये मामला इतना हाईलाइट हुआ था कि सरकार को तीन सदस्यीय टीम का गठन कर जांच के लिए भेजना पड़ा। इसी मामला को संज्ञान में लेकर उच्चतम न्यायालय द्वारा कई जो है अहम दिशा निर्देश दिए गए हैं, जिसका विवरणी निम्न प्रकार है दोस्तों। देखिए, ये काफ़ी पॉइंट वाइज है। इस पॉइंट में आप आंसर लिखेंगे तो आपका आंसर काफ़ी प्रभावशाली होगा और अधिक से अधिक नंबर एग्जामिनर आपको देंगे। तो चलिए दोस्तों, पॉइंट वाइज इसको पढ़ते हैं। पिछले पाँच वर्षों में भीड़ द्वारा हिंसा की घटना को अंजाम देने वाला गांव या जिलों को पहचान करेगी राज्य सरकार। भीड़ द्वारा हिंसा करने वालों पर तुरंत एफआईआर दर्ज करने का निर्देश दिया गया था। एसपी स्तर के पदाधिकारी को भीड़ द्वारा हिंसा की रोकथाम के लिए नोडल पदाधिकारी बनाया जाए। ये सब सुप्रीम कोर्ट का गाइडलाइन था। सोशल मीडिया और अन्य तरीके से अफवाह फैलाने पर रोकथाम के लिए केंद्र सरकार जरूरी कदम उठाएगी। अर्थात आपने देखा होगा, अग्नि जो सबसे ताज़ा उदाहरण है, अग्निवीर योजना के समय इंटरनेट तक बंद करना पड़ा सरकार को, उसका एक बहुत ताज़ा उदाहरण के रूप में दिया जा सकता है इस आंसर में। समाज में नफरत फैला, फैलाने वालों पर सीआरपीसी की धारा 153 ए के तहत कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया। साथ ही लोगों को जागरूक करने के लिए टीवी, रेडियो या अन्य संचार माध्यम से लोगों को जागरूक कराने का निर्देश दिया गया। भीड़ द्वारा हिंसा मामलों के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना की भी दिशा निर्देश दिया गया। दोस्तों, मेरा channel GS classes by Sanju sir है। कृपया हम आप लोग से रिक्वेस्ट करेंगे कि मेरे चैनल के साथ जुड़िए, इसे सब्सक्राइब कीजिए। मैं पीटी और मेंस या जितने भी परीक्षाएं हैं, अभी बीएसएससी का भी है, उसके भी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं प्रैक्टिस सेट डाला हूँ।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। हिंसा के शिकार बने पीड़ितों के लिए मुआवजे की नीति बनाइए। पीड़ित को अंतरिम राहत मुआवजा की भुगतान 30 दिनों में करने का निर्देश दिया गया है। राज्य के डीजीपी और मुख्य सचिव को 3 महीनों में एक बार हिंसा के मामले में समीक्षा करने का निर्देश दिया गया है। यदि भीड़ द्वारा हिंसा फैलाने की आशंका हो तो नोडल पदाधिकारी प्रदत्त अधिकार सीआरपीसी की धारा 29 बी का उपयोग कर कार्रवाई करें। यदि नोडल अफसर जिला प्रशासन भीड़ में हिंसा को रोक नहीं पाते हैं तो यह माना जाएगा कि उनके द्वारा अपने कर्तव्यों का निर्वहन सही ढंग से नहीं किया गया। यदि इस बात की पुष्टि हो जाती है तो उनके ऊपर यथोचित कार्रवाई किया जाए। ये माननीय सर्वोच्च न्यायालय का गाइडलाइन था तत्कालीन समय का। अब देखिए दोस्तों, मीडिया, सोशल मीडिया में क्या भूमिका है मॉब लिंचिंग के संदर्भ में। हालिया समय में सोशल मीडिया के जरिए फैली अफवाह और फेक न्यूज की वजह से कई राज्यों में लोगों को पीट पीट कर हत्या कर देने की घटना सामने आई है। सोशल मीडिया में भारी संख्या में आपत्तिजनक कंटेंट रहता है जिसे हटाए जाने की कार्रवाई हो रही है। हिंसक घटनाओं का समाज पर क्या असर होता है दोस्तों, इस पर हम लोग चर्चा करते हैं। सामाजिक रिश्तों में विश्वास और समाज में तनाव का माहौल बना हुआ है। खान पान, धर्म और विचारों जैसे संवैधानिक पर हमला हो रहा है। शिक्षा, विकास और सामाजिक समरसता जैसे पहलुओं का ह्रास हो रहा है। ये पॉइंट का क्या है दोस्तों, ये समाज का असर है। हिंसक घटनाओं से समाज पर ये सब असर पड़ता है। अब देखिए मॉब लिंचिंग का मुख्य रूप से क्या कारण है। पुलिस व्यवस्था या कानून व्यवस्था के कमजोर पड़ने पर सामाजिक समरसता भंग हो जाती है। आपराधिक मामलों के निपटारा में विलंब होने से भीड़ की हौसला बढ़ जाता है। देश में इस तरह के अपराधों से निपटने के लिए कोई विशेष कानून का प्रावधान नहीं है। अब देखिए ये रोकने का कारण मॉब लिंचिंग का कारण हो गया दोस्तों। अब देखिए मॉब लिंचिंग का रोकने का उपाय प्रशासनिक और सामाजिक दोनों स्तर पर संजीदगी से कोशिश करने की जरूरत है। भीड़ तंत्र को शिकंजा कसने के लिए विशेष कानून की जरूरत है। लोगों को जागरूक करना सबसे अहम पहलू है कि भी किसी भी तरह के अफवाह पर ना ध्यान दें। घृणा फैलाने वाली घटनाओं को चुप्पी तोड़ने की जरूरत है। अब दोस्तों चूंकि बीपीएससी के संदर्भ में ये क्वेश्चन मैं आप लोग के बीच शेयर किया हूँ, इसलिए बिहार का संदर्भ देना अति आवश्यक था। इसलिए अब देखिए बिहार और मॉब लिंचिंग, देखिए लोकतंत्र पर भीड़ तंत्र हावी होने का मामला एक बार फिर सामने आया। इस समय एक दो बार जो घटना, जो ये इसलिए उदाहरण दिया गया है कि उस समय काफ़ी इस पर जो है बवाल हुआ था दोस्तों, इस मॉब लिंचिंग के लेके काफ़ी चर्च, चर्चा में था, इसीलिए दो घटना का जिक्र किया गया है। हालांकि कई घटनाएं हुई है, लेकिन वो काफ़ी ज्वलंत मुद्दा था उस समय का। 6 दिसंबर 2018 को बेगूसराय छौराही जिले के थाना अंतर्गत पंसल्ला गांव में भीड़ द्वारा तीन बदमाशों को पीट पीट कर हत्या कर दिया गया था। दोस्तों, यह एक हृदय विदारक घटना था। अररिया जिला में भी मवेशी चोर के शक में एक को मार दिया गया था। इस तरह की कई घटना हुई है। 14 दिसंबर सितंबर 2018 को भी सीतामढ़ी में घटना घटी थी। इसके अलावा दोस्तों, जो भी आप कंटेंट थोड़ा सा ताज़ा देख लेंगे, कोई घटना इस तरह की यदि न्यूज़ में आया होगा तो उसे आप इस अपने आंसर में दे सकते हैं। बिहार में मॉब लिंचिंग की घटनाएं के लेकर प्रदेश की सरकार एक बड़ा फैसला लेते हुए इन घटनाओं में मारे गए लोगों को, परिवारों को एक एक लाख रुपया देने और कोर्ट द्वारा ट्रायल खत्म होने पर दो दो लाख का रुपये अनुदान देने की घोषणा किया गया है। साथ ही इस मामले का निपटारा छः माह के अंदर खत्म करने का फैसला लिया गया है। दोस्तों, सरकार द्वारा हाल ही में डायल 112 की शुरुआत किया गया है, जो विधि व्यवस्था के संदर्भ में काफ़ी जो है इसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिल रहा है। दोस्तों, इस के हम कंक्लूजन पर चलते हैं। तो कंक्लूजन में हम लोग ये कर सकते हैं कि दोस्तों, आम जनता, सामाजिक कर-, कार्यकर्ता और स्थानीय प्रशासन आपसी समन्वय स्थापित कर, एक दूसरे से संबंध, संवाद स्थापित कर मॉब लिंचिंग की घटनाओं पर अंकुश लगाया जा सकता है। तो दोस्तों, हम लोगों ने देखा मॉब लिंचिंग की घटना और ये करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण, काफ़ी ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन माना जा रहा है। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद और आप लोग से पुनः रिक्वेस्ट कर रहा हूँ दोस्तों, यदि आपको लगता है कि ये आपके लिए उपयोगी चैनल है, आपके लिए लाभकारी है, यदि थोड़ा भी इससे आप, आपको लाभ मिल रहा है तो अवश्य मेरे चैनल से जुड़ें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर कोई नई क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।